चिकित्सा के क्षेत्र में Rewa का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल दिन ब दिन नए आयाम गढ़ता जा रहा है। बीते दिन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजी विभाग ने इतिहास रच दिया। सुप्रसिद्ध cardiologist doctor sk tripathi के नेतृत्व में मरीज की 90 प्रतिशत बंद नसों को खोलने के लिए पहली बार नो टच तकनीक का से रीनल एंजियोप्लास्टी की प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूर्ण की गई। मामले की जानकारी देते हुए विशेषज्ञ डॉक्टरों के द्वारा बताया गया कि सिंगरौली जिले की रहने वाली 25 वर्षीय ऋचा गुप्ता अपने हृदय संबंधित समस्याओं के साथ Rewa super speciality hospital पहुंची थी। प्रारंभिक परीक्षण में पता चला कि मरीज की दाईं किडनी की नस बंद होने के कारण उनकी किडनी पूरी तरह से सिकुड़ गई थी एवं बाईं किडनी की भी नस 90 प्रतिशत बंद थी, जिसके कारण मरीज की बाईं किडनी भी खराब होने की कगार पर थी। ऐसी स्थिति में cardiologist doctor S K Tripathi द्वारा नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर रोहन द्विवेदी विभाग से चा विचार विमर्श कर मरीज की बाईं किडनी की 90 प्रतिशत खराब नस को खोलने का निर्णय लिया गया। डॉक्टरों ने तुरंत मरीज की किडनी की बंद नसों को खोलने के लिए एंजियोप्लास्टी करने का फैसला लिया और पहली बार कार्डियोलॉजी विभाग ने नो टच टेक्निक से रीनल एंजियोप्लास्टी की गई, जिसके बाद मरीज की हालत अब सामान्य बताई जा रही है। हॉस्पिटल के लिए गौरव की बात यह है कि इस तरह की कठिन प्रक्रिया पहली बार की गई है। मामले की जानकारी देते हुए dr sk tripathi ने बताया कि विंध्य क्षेत्र में कई ऐसे मरीज हैं जिनकी नसें लंबे समय से बंद हैं, जिसके कारण उन्हें हाइपरटेंशन की समस्या होती है। अगर सही समय पर इलाज न किया गया तो केवल डायलिसिस ही एकमात्र उपाय बचता है, लेकिन अगर समय रहते रीनल एंजियोप्लास्टी की जाए तो उनकी किडनी को बचाया जा सकता है। आपको बता दें कि एक वर्ष में सबसे ज्यादा एंजियोप्लास्टी के मामले में Rewa का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल पूरे मध्य प्रदेश में टॉप पर भी रह चुका है।